हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं शिखा अपनी वीडियो में आप लोगों का मोस्ट welcome करती हूँ। I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज आप देख पा रहे हैं बहुत ही डिलीशियस sabji recipe हम लेके आए हैं जो आप लोगों को बेहद पसंद आएगी। ये besan ki sabji है। एक कप बेसन से हमने बहुत ही टेस्टी सब्जी बना के तैयार की है। आइए चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमने एक कप बेसन लिया है। आप ग्राम में लीजिए तो डेढ़ सौ ग्राम बेसन है। इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे, half teaspoon half teaspoon हल्दी पाउडर डालेंगे। बहुत बेसिक से मसाले हमको बेसन में डालने हैं। यहाँ पे हम एक हरी मिर्ची और बड़े साइज़ का हाफ कट करके हम इसमें बारीक चॉप करके प्याज डालेंगे, जो टेस्ट में बहुत ही अच्छा आता है बनने के बाद। थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल के और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे ताकि कलर अच्छा आए। ये तीखा वाला नहीं है, कश्मीरी मिर्च है। और थोड़ा सा वन फोर्थ टीस्पून इसमें जीरा डालेंगे। साबुत जीरा ही डालना है हमको, पाउडर नहीं डालना इसमें। सभी को मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। जितना हम बेसन लिए थे उसी कप से हम पानी लेंगे और थोड़ा थोड़ा हम पानी इस तरह से डालते जाएंगे और एक कप पानी हमारा लग जाएगा इसमें। इस तरह से हमको गाढ़ा बैटर तैयार करना है, पतला नहीं होने देना। थोड़ा थोड़ा करके हम पानी डालते जाएंगे। आप देख पा रहे हैं वन कप पानी हमारा लग गया। इस तरह से हम घोल तैयार कर लेंगे। यहाँ पे हम प्याज, तीन टमाटर, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची लिए हैं, तीन टमाटर लिए हैं, प्याज हम दो लिए। सभी को चॉप कर लेंगे इस तरह से। अदरक हरी मिर्ची को कूट लेंगे। कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं जिसमें हमने दालचीनी, दो लौंग, एक बड़ी इलायची, एक चम्मच साबुत जीरा, आठ से दस काली मिर्ची और एक जावित्री का टुकड़ा लिए हैं। एक पैन में हम एक चम्मच मस्टर्ड डाल डाल के ग्रीस कर लेंगे और बैटर को हम इस तरह से फैलाएंगे इसमें। जैसे हम चीला बनाते हैं उसी तरह से हम इसको फैलाएंगे और फ्लेम को हम लो कर देंगे, वरना चीला हमारा जल जाएगा।
इस तरह से लो करके हम इसको सेक लेंगे दोनों तरफ से। फ्रेंड्स, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। कमेंट करिए वीडियो आपको कैसी लगती है, नहीं अच्छी लगती आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। एक कढ़ाई लेंगे और हम यहाँ पे दो चम्मच तेल लेंगे सरसों का। सब्ज़ी सरसों के तेल में ही अच्छी होती है। यहाँ पे तेज़पत्ते डालेंगे तीन से चार और दो पिंच हींग डालेंगे। बेसन की सब्ज़ी में हींग ज़रूर पड़ता है। उसके बाद यहाँ पे खड़े गरम मसाले डाल के सौते कर लेंगे। लहसुन और अदरक का पेस्ट हम यहाँ पे डाल के उसको भी सौते कर लेंगे। प्याज को डालेंगे और प्याज को भूनने देंगे। हरी मिर्ची प्याज अच्छे से भुन जाए तो आप देख पा रहे हैं इस कलर में आ जाए तो हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर भी हमारा सॉफ्ट हो जाएगा। इसके लिए हम यहाँ पे नमक डालेंगे थोड़ा सा, ताकि टमाटर अच्छे से और फास्ट कुक हो जाए। ढक के हम टमाटर को सॉफ्ट होने देंगे। एक से दो मिनट बाद हम इस तरह से टमाटर को दबा देंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख पा रहे हैं टमाटर हमारा सॉफ्ट हो गया है। इसमें मसाले डालेंगे। यहाँ पे दो चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। ये काश्मीरी मिर्ची है, तीखी नहीं होती है। सभी को अच्छे से भूनेंगे। मसालों को हमको लो फ्लेम पे भूनना है, वरना मसाले जल जाएंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, चार से पाँच चम्मच पानी डाल के हम इसको ढक देंगे लो फ्लेम पे और मसालों को पकने देंगे। आप देख पा रहे हैं मसाले हमारे अच्छे से पक रहे हैं और बिल्कुल भी सॉफ्ट हो गए हैं। प्याज व्याज भी हमारा गल गया इसमें। तब तक हम चीले को कट कर लेते हैं। अपने मनचाहे साइज में इसको कट कर सकते हैं। यहाँ पे हम बर्फ़ी शेप में छोटे छोटे टुकड़ों में हम कट कर लिए हैं। आप ऐसे भी चाय से इसको खा सकते हैं।
शाम की छोटी छोटी भूख के लिए इस तरह से चीला बना के चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। मसाले हमारे भुन गए हैं। अब इसमें पानी डालेंगे। आप देख पा रहे हैं तेल छोड़ने लगे मसाले। इस तरह से हम पानी डाल के पकने के लिए छोड़ देंगे और चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे करने के बाद मसाले और पानी हमारे पक गए हैं इसमें। अब इसमें चीले को डालेंगे। इसको ज़्यादा हमको चलाना नहीं है, नहीं तो फूट जाएगा और सब मिक्स हो जाएगा एक ही में, इसलिए हल्के हाथों से एक ही दो बार चलाइए। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनके तैयार होती है, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। यहाँ पे कस्तूरी मेथी डालेंगे, फ्लेम को बंद कर देंगे। ये पक गया है। फ्लेम पे बंद करके हम इसे धनिया पत्ता डालेंगे गार्निशिंग के लिए। इससे फ्लेवर और टेस्ट दोनों भी अच्छा हो जाता है। आप देख पा रहे हैं बहुत ही टेस्टी सब्जी बनके तैयार हुई है। चलिए सर्व करते हैं इसको चावल के साथ, रोटी के साथ, पूरी पराठे के साथ, जैसे भी खाएंगे अच्छा ही लगता है। आज की सब्जी हमारी कैसी लगी आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, आप लोगों का प्यार बहुत ही भर भर के आ रहा है। आप लोग बहुत ही अच्छा कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं और वीडियो में बने रहिए इसी तरह। Thank you.